हेलो गाइस, welcome back. और आज के वीडियो में हम रिव्यू करने वाले हैं evolution X version 7.9 for the Poco F1। इस कस्टम रोम का हम रिव्यू करने वाले हैं। यहाँ पे क्या क्या आपको देखने को मिलता है, कैसी परफॉर्मेंस रहती है, क्या क्या कस्टमाइजेशन देखने को मिलता है और बेंचमार्क भी हम यहाँ पे टेस्ट करने वाले हैं। कैमरा कैसा है, बैटरी कैसी चलती है, सब कुछ यहाँ पे हम रिव्यू करने वाले हैं इसी वीडियो में, ठीक है ना। तो अगर आप वीडियो पे नए हो तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर सब्सक्राइब कर दो और घंटी वंटी दबा देना, ठीक है। हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करें यहाँ पे सिस्टम यूआई की, तो सिस्टम यूआई काफ़ी स्मूथ आपको देखने को मिलता है। यहाँ पे कोई भी जिटर लैग वगैरह देखने को नहीं मिलेगा वैसे, लेकिन शुरुआत में मेरे को थोड़े बहुत से मतलब जो है जिटर देखने को मिले थे, ठीक है ना। उसके बाद अभी नहीं मिले मेरे को, ठीक है। उसके बाद में अगर हम बात करें यहाँ पे गूगल फ़ोटोज़ की, तो वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे गूगल फ़ोटोज़ आपको अनलिमिटेड ओरिजिनल क्वालिटी आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है ना। इसके लिए आपको कोई भी रूट करने की ज़रूरत नहीं है, तो आपको अनलिमिटेड गूगल फ़ोटोज़ देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। अभी यहाँ पे बात करते हैं यहाँ पे कैमरा की, तो कैमरा यहाँ पे miui का कैमरा बाय डिफ़ॉल्ट आपको देखने को मिलेगा, जहाँ पे आपके सभी मोड जो है काम करेंगे। यहाँ पे फ़ोटो, वीडियो, वीडियो में आपको full H D sixty F P S का ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पे four K sixty F P S का ऑप्शन अभी तक नहीं आया है, ठीक है ना, तो वो शायद नेक्स्ट अपडेट में आ जाएगा। पोर्ट्रेट मोड वगैरह सब काम करता है। यहाँ पे स्लो मोशन वगैरह आप ले सकते हो, ठीक है ना, कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है, ठीक है। तो कैमरा काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ पे काम करता है, ठीक है। बात करें परफॉर्मेंस की, तो सबसे पहले मैं आपको गीक बेंच दिखा देता हूँ, ठीक है। तो एज you can see यहाँ पे Geekbench score single core तो अच्छे हैं, लेकिन मल्टी कोर जो है काफ़ी ज़्यादा कम है यहाँ पे, जो कि 2000 के आसपास आते हैं, यहाँ पे 1200 आए हैं, ठीक है ना। तो काफ़ी कम यहाँ पे देखने को मिलेंगे। मल्टीटास्किंग में आपको दिक्कत ज़रूर आएगी यहाँ पे, ठीक है। बात करें यहाँ पे सीपीयू थ्रॉटलिंग की, तो वो भी दिखा देता हूँ। यहाँ पे जो है काफ़ी ज़्यादा जो है सीपीयू थ्रॉटल हो रहा था और परफॉर्मेंस एकदम हाफ हो चुकी है। यहाँ पे 51 परफॉर्मेंस दिखा रहा है एज you can see, ठीक है ना। तो गेमिंग के लिए तो ये रोम है ही नहीं, मैं तो कहता हूँ कि ये बड़े बड़े टास्क के लिए भी नहीं है, ठीक है ना। तो रेकमेंड तो नहीं है ये रोम, फिर भी आप रिव्यू देख लो क्या क्या यहाँ पे कस्टमाइजेशन देखने को मिलता है, ठीक है ना। तो परफॉर्मेंस के बारे में हमने बात कर ली, अब बात करते हैं कस्टमाइजेशन के बारे में। तो चलते हैं सेटिंग में, दिखाता हूँ आपको क्या क्या कस्टमाइजेशन आप पे देखने को मिल जाते हैं, ठीक है ना। सेटिंग में आपको देखने को मिलेगा दी रिवॉल्वर, यहाँ पे ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। इसके अंदर आपको थीम वगैरह सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। थीम में जाएंगे तो आप अलग-अलग मतलब कलर सेट कर सकते हो अपने हिसाब से, मोनेट इंजन वगैरह आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है ना। डार्क थीम वगैरह आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे जो है लॉक स्क्रीन में जो क्लॉक होती है उसका भी कलर आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। यहाँ पे जो है क्यू एस स्टाइल जो है यहाँ पे नोटिफिकेशन का जो पैनल है इसका भी शेप आप चेंज कर सकते हो यहाँ से। जैसे कि मैं यहाँ पे ये कर देता हूँ टू जो भी है वन टू वन टू जो भी था, ठीक है ना। इस तरह का आपको देखने को मिलेगा। अलग अलग यहाँ पे स्टाइल दी गई है, जैसे कि ये साइबर पंक भी है यहाँ पे, ठीक है। तो ये भी काफ़ी सही लगता है मेरे को, ये देखो। तो काफ़ी नई नई कस्टमाइजेशन आए हैं यहाँ पे थोड़े बहुत। बाकी सारे आपको यहाँ पे आइकन पैक वगैरह देखने को मिल जाएगा जो पहले वाले वर्जन में आपको देखने को मिलता था, ठीक है ना। सिग्नल वगैरह आइकन, वाईफाई का आइकन वगैरह, आइकन शेप वगैरह आप यहाँ से चेंज कर सकते हो, ठीक है। चलते हैं बैक, बात करें स्टेटस बार की तो यहाँ पे जो है आपको क्लॉक वगैरह का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे। लेफ्ट में चाहिए, राइट में चाहिए, लोगो चाहिए यहाँ पे रोम का या फिर नहीं चाहिए, ये भी आप ऑन ऑफ कर सकते हो। ट्रैफिक इंडिकेटर यहाँ पे ऑन कर सकते हो। बैटरी स्टाइल आपको अलग अलग देखने को मिल जाती है, मैं ज़्यादातर ये वाली यूज़ करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे काफ़ी सारी बैटरी स्टाइल आपको देखने को मिल जाएंगी एज you can see, ठीक है ना। बाकी यहाँ पे नॉर्मल जो है बाकी सारे ऑप्शन यहाँ पे देखने को आपको मिल जाएंगे, ठीक है ना। चलते हैं बैक, यहाँ पे नोटिफिकेशन में जाएंगे तो यहाँ पे जो है रीट्रिगर का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। छोटे छोटे नोटिफिकेशन आएंगे यहाँ पे। बाकी सब ब्लर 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 वगैरह आप सेट कर सकते हो, नोटिफिकेशन लाइट और कॉल आने पर अगर आप फ्लैश लाइट ऑन करना चाहते हो तो यहाँ से कर सकते हो, ठीक है। बाकी वाइब्रेट ऑन कनेक्ट वगैरह ये सारे ऑन कर लेना, काफ़ी काम की चीज़ है, ठीक है। चलते हैं बैक, यहाँ पे बात करेंगे हम क्विक सेटिंग की। तो यहाँ पे जो है आप अलग अलग लेबल वगैरह हाइड कर सकते हो, लेबल साइज़ बड़ा कर सकते हो, छोटा कर सकते हो, कितने कॉलम चाहिए पोर्ट्रेट में, लैंडस्केप में, सारे यहाँ से सेट कर सकते हो, ठीक है ना। बाकी यहाँ पे बेसिक सारे ऑप्शन है, ब्राइटनेस स्लाइडर को अप चाहिए या डाउन चाहिए वो यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है ना। एनिमेशन वगैरह का ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। बात करें यहाँ पे पावर मेनू की, तो यहाँ पे पावर मेनू में कौन कौन सा ऑप्शन चाहिए वो यहाँ पे लिखे हुए हैं, वो यहाँ से आप ऑन कर सकते हो, ठीक है। चलते हैं जेस्चर में, तो जेस्चर में आपको काफ़ी सारे सिस्टम जेस्चर आपको मिल जाएंगे। आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, डबल टैप टू एक्शन वगैरह ले सकते हो। पीछे की तरफ अगर डबल टैप करोगे आप तो स्क्रीनशॉट लेगा, जैसे कि ये मैंने डबल टैप किया यहाँ पे, ठीक है ना। यहाँ पे डिटेक्ट दिखा रहा है लेकिन स्क्रीनशॉट ले नहीं रहा है। एक सेकेंड, मैं इसको ऑन करके ऑफ करता हूँ तो शायद ये काम करेगा, ठीक है। फिर भी ये काम नहीं कर रहा, पिछली बार ये काम कर रहा था, इस बार सिर्फ डिटेक्ट का दिखा रहा है, ये काम नहीं कर रहा है, ठीक है ना। वाइब्रेट हो रहा है, ठीक है। तो चलते हैं बैक, यहाँ पे वन हैंड मोड वगैरह आपको देखने को मिल जाएंगे। स्वाइप टू स्क्रीनशॉट का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है, चाहते हो तो ये भी यूज़ कर सकते हो, काफ़ी अच्छे तरीके से काम करता है, ठीक है। चलते हैं बैक यहाँ पे और बाकी सारे यहाँ पे ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे, पार्सल स्क्रीनशॉट वगैरह वगैरह, ठीक है। चलते हैं बैक, यहाँ पे लॉक स्क्रीन में भी आप जो है एम्बिएंट म्यूजिक ट्रिगर को ऑन कर सकते हो, जो लाइन वगैरह यहाँ पे आएंगी, ठीक है ना। और ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का भी सपोर्ट है यहाँ पे, रिपल इफेक्ट वगैरह आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है ना। बाकी सारे बेसिक यहाँ पे फीचर आपको देखने को मिलते हैं। बात करें यहाँ पे बैटरी की, तो बैटरी लाइफ यहाँ पे अच्छी आपकी चल जाएगी, ज़्यादा अच्छा भी नहीं है, ज़्यादा ख़राब भी नहीं है, बैटरी बैकअप एवरेज सा मैं कहूँगा। यहाँ पे थर्मल प्रोफाइल का ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाएगा, जिसमें आपको परफॉर्मेंस परफॉर्मेंस चाहिए वो यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है ना। साथ में यहाँ पे स्मार्ट चार्जिंग का भी ऑप्शन दिया गया है, तो जैसे ही आप इसको सेट करोगे जहाँ पे भी उतना ये चार्ज होगा, फिर जो है चार्जर बंद हो जाएगा, जिससे आपकी बैटरी ख़राब नहीं होगी। तो ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन है, इसे ऑन ज़रूर से कर लेना, ठीक है। बाकी सारे बेसिक आपको आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। बात करें यहाँ पे सिक्योरिटी की, तो यहाँ पे सिक्योरिटी में जाएंगे तो यहाँ पे आपको फेस अनलॉक का भी सपोर्ट आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है ना। तो वो भी आप अपने हिसाब से ऐड कर सकते हो, ठीक है। तो यही था इस रोम का review. अगर आपको ये review पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना, घंटी वंटी दबा देना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।